अभीरा को हुआ अपने फैसले पर पश्टावा क्रिश करवाना चाहता है अर्मान और अभीरा की बात स्टापलिस कर्शो ये रिष्टा क्या कहलाता है कि आने वाल एपसोड में हम सब देखेंगे कि कोट में जूटी कवाही देने के बाद अभीरा को अपने इस फैसले पर बहुत जादा अफसोस होगा अभीरा घर वापस आकर फूट फूट कर रोने वाली है अपने इस फैसले के बारे में बार बार सोचने वाली है लेकिन इसके बाद अभीरा ये सोचती है कि अर्मान उसे प्यार करता ही नहीं है तो ऐसे में अगर उसने जूट कहा है और इस जूट के वज़े से मा और पापा एक हो सकते तो इस जूट में कोई गलती नहीं है लेकिन फिर भी अभीरा रो रही है क्योंकि वो अर्मान से प्यार करती है इसके साथ ये अभीरा रूम के बाहर सोती है अर्मान अभीरा को देखने आता है कि तब ही वहाँ पर क्रिश आ जाता है और क्रिश अर्मान से बात करता है क्रिश चाहता है कि अभीरा और अर्मान एक दूसरे से बात करे ताकि इनकी बीच की misunderstanding सॉल्व हो सके जब क्रिश अर्मान से बात कर रहा होता उस दौरान अभीरा सो रही होती है कि तब ही अभीरा का फोन रिंग होता है और इस रिंग के वज़े से अभीरा उठ जाती है जैसे ही अभीरा उठती है अर्मान वहां से गुसे में चला जाता है और साथ ही अर्मान कहता है कि इससे बात करके कोई फाइदा नहीं है क्योंकि वो मुझसे नफरत करती है और वो मुझसे पीछा चुड़ा कर इस घर से दूर जाना चाती है अभीरा और अर्मान दोनों को लगता है कि वो दोनों एक दूसर से नफरत करते है देखना यह इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि आखिर कैसे दूर होगी दोनों की यह मिस अंडिस्टान्डिंग आपको क्या कुछ कहना इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना उपिनियन हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईए और साथी टेलेविजन से जुड़ी सभी लेकर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल को